हादसों का कहर अब रुकने का नाम नहीं ले रहा है। ताजा मामला लखीमपुर खीरी के ईशानगर थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले एरा खेमरिया पुल पर है। आज सुबह भीषण सड़क हादसे में 6 की घटनास्थल पर ही दर्दनाक मौत हो गई है, जबकि लगभग 2 दर्जन लोग घायल हो गए हैं। बता दें कि घायलों को अस्पताल इलाज के लिए भेजा गया है। बस और डीएसएम की भीषण टक्कर हो गई है और आपको बता दें कि पुलिस राहत कार्य में जुटी हुई है। थाना ईशानगर इलाके में एरा खेमरिया पुल पर हादसा हुआ है। धौरहरा में लखीमपुर आ रही थी बस और घटना की सूचना पर पाकर ही जिलाधिकारी महेंद्र बहादुर सिंह और पुलिस अधीक्षक संजीव सुमन और अपर पुलिस अधीक्षक अरुण कुमार सहित तमाम पुलिसकर्मी घटनास्थल पर पहुंच गए हैं। तो वहीं जिलाधिकारी ने जानकारी देते हुए बताया है कि 6 लोगों की हालत नाजुक देखते हुए उन्हें लखनऊ रेफर किया गया है। वहीं मुख्यमंत्री ने घटना का संज्ञान लेते हुए काफी दुख प्रकट किया है और साथ ही घायल के लिए अच्छे जिला निर्देश दिए गए हैं। बता दें कि देखरेख करते हुए चिकित्सकों द्वारा इलाज कराने के निर्देश भी दिए गए हैं।
हुआ है आज इसमें धौरहरा से लखनऊ के लिए बस आ रही थी और इधर से ट्रक जा रहा था, तो शारदा नदी पर बने एरा पुल पर पुल के ऊपर बीचों बीच आमने सामने की भिड़ंत हुई है, जिसमें अब तक पुष्ट 6 मृत्यु हुई हैं, दुखद मृत्यु हुई है 6 पुष्ट, 2 अति गंभीर रूप से घायल हैं, बाकी 4 अन्य घायलों को भी रेफर किया गया है। कुल 23 लोग का यहाँ पर इलाज चल रहा है और प्रशासन मौके पर भी हम लोग गए थे, यहाँ पर भी हैं। जो बस की वैलिडिटी थी वो 2023 तक थी। प्रशासन परिवार के साथ खड़ा हुआ है, जो भी सहायता होगी वो की जाएगी।
लखनऊ कितने लोग रेफर किए गए हैं?
लखनऊ अब तक कुल 2 अति गंभीर हैं, कुल 6 लोग रेफर किए गए हैं अब तक।
कैजुअल्टी अभी
कैजुअलिटी अब तक जो कंफर्म है वो जो पहले था वो 6 कंफर्म है, 6 बॉडीज हमें प्राप्त हुई अब तक। 2 अति गंभीर थे।
आपने पहले बताया था कि 8 लोगों की।
आज प्रातः 7:45 बजे धौरहरा से लखनऊ जा रही बस जो आ रही थी उधर से, उधर से सेब से लदा हुआ ट्रक जा रहा था। पुल के ऊपर एरा में शारदा नदी के ऊपर पुल के बीचों बीच आमने सामने की भिड़ंत हुई है, जिसमें अब तक पुष्ट मृत्यु 6 हुई हैं, 2 अति गंभीर रूप से घायल हैं, 4 गंभीर घायल हैं। बाकी इन 6 लोग को रेफर कर दिया गया है लखनऊ के लिए। बाकी 23 लोग का इलाज यहाँ चल रहा है और प्रशासन पूरी तरह परिवार के साथ है। सभी जगह हमारे अधिकारी, कार्मिक स्टाफ लगे हुए हैं पूरी उससे जितना आवश्यक स्टाफ है सब जगह व्यवस्थाएं कर दी गई हैं और जो भी आवश्यक चीज़ें होंगी सब की जाएंगी।